कैसे हो भाई? तो हम लोग जो है आ, क्या पढ़ रहे थे, महाजनपद काल, ठीक है। तो महाजनपद काल में हम लोग इसके जो है स्रोत देख लिए थे, इसका परिचय देख लिया था हमने, इसकी भूमिका देख ली थी। फिर इसके बाद हम लोगों ने क्या देखा, इसका महाजनपद काल का उदय, ठीक है, इस चीज़ का भी समझा मैंने। तो आप इसके बैकग्राउंड को देख लीजिएगा, कल मैंने आपको अच्छे से समझाया है। अब हम लोग क्या देखेंगे ना कि द्वितीय नगरीकरण, इसका जो है पूरा देखेंगे क्योंकि आपके mains के लिए भी इंपॉर्टेंस है, ठीक है। मेरा नाम Manish कुमार है, ठीक है, पता है ना आपको। तो हम लोग यहाँ से क्या स्टार्ट करेंगे, द्वितीय नगरीकरण। तो द्वितीय नगरीकरण में हम लोग देखेंगे, इसको देखेंगे, ठीक है। तो गार्डन चाइल्ड है ना, गार्डन चाइल्ड, इन्होंने क्या दिया है इस सभ्यता को जो है द्वितीयकरण जो है द्वितीय नगरीकरण का नाम दिया है। तो किसने दिया है, एग्जाम में आपको prelims में पूछ सकता है। तो क्या क्या नाम है इनका, गार्डन चाइल्ड। गार्डन चाइल्ड ने जो है द्वितीय नगरीकरण का जो है इन्हें जो है नाम दिया है। तो स्रोत क्या क्या मिले हैं द्वितीय नगर नगरीकरण के, कुछ स्रोत मिले होंगे ना कि भाई द्वितीय नगरीकरण है तो कैसे है, तो इस चीज़ को देखेंगे हम लोग। स्रोत पता ही आपको, साहित्यिक और पुरातात्विक स्रोत होता है। तो साहित्यिक स्रोत में आ, क्या मिला है, इस समय जो है, इसी समय सिकंदर जो है ना वो भारत पर आक्रमण किया था, ठीक है, इसी समय। तो सिकंदर के साथ जो महान यात्री आए, जो यात्री आए थे ना उस समय, तो उन यात्रियों के जो है यात्रा वृत्तांत में भी हमें कुछ जानकारी मिलती है। इसमें लिखा होगा कि आ, मतलब महाजनपद के के बारे में कि कितने महाजनपदों की जानकारी मिलती है। अन्य भी बहुत सारी बातें लिखी होंगी कि वहाँ का जो है इस तरह शासन चलता था, ठीक है, उन चीज़ों को जो स्रोत तो हम लोग कहाँ से मिला है द्वितीय नगरीकरण का। तो सिकंदर के समय जो है जब आक्रमण किया था उसके साथ जो है कुछ यात्रा जो यात्री आए थे ना जो, तो वो अपने यात्रा वृत्तांत में लिखे हैं, ठीक है। आगे देखेंगे, आगे दे, आगे देखेंगे, बौद्ध धर्म में पशु को सुखदा अन्नदा कहा गया है, ठीक है। बौद्ध धर्म में भी जो है यहाँ का उल्लेख है। अब बौद्ध धर्म में सुखदा और अन्नदा का मतलब मतलब क्या हुआ साहित्यिक स्रोत का, नगरीकरण से क्या इसका मतलब है? तो नगरीकरण से मतलब ये है ना कि इससे आर्थिक स्थिति आप मतलब देखने को मिलेगी कि पशु को क्या किया गया है, बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर दिखाया गया है। इसका मतलब क्या है कि पशु की जो है उपयोगिता है बहुत ही ज़्यादा है, इसीलिए इसको सुखदा और अन्नदा कहा गया है। यानी यह अन्नदाता है, यह जो है सुखदाता है। तो क्या कौन है, पशु है। पशु जो है मानव के लिए सुखदा और अन्नदा का कार्य कर रहे हैं, तो इसमें दिया गया है। तो यानी गाय गाय के महत्व को जो है बुद्ध ने पहली बार यहीं पर समझाया था। इसे द्वितीय नगरीकरण में बहुत बड़ी भूमिका है, ठीक है। मैं आपको बता दूं कैसे, कि आ, इसके पहले आपको पता है कि बलि जो है बलि भी दी जाती थी जानवरों को, यज्ञ में आहुति दी जाती थी। पर यहाँ से क्या हुआ कि जो है इनके जो है फिर जो है इनके दूधों का उपयोग करके फिर, क्योंकि उस समय क्या है खेती किससे होती थी, खेती किससे होगी, जाहिर सी बात है बैलों से होगी। तो बैल कहाँ से आएंगे, पशुओं के द्वारा है ना, ये तो पशु हैं। तो बैलों के द्वारा क्या होती थी उस समय खेती होती थी। आप अपने दादा से भी, दादा दादी जो है जो कुछ पुराने जो है लोग मिलेंगे ना आपको, आप उनसे पूछेंगे तो उनके ज़माने में भी अभी कितना दिन हुआ अभी बदले हुए, अभी भी तो वही चल रहा था कि लोग किससे कृषि कर रहे थे। ट्रैक्टर का आविष्कार कितना समय हुआ, अभी हम लोग यहाँ आए बहुत दिन नहीं हुआ है भारत में। तो अब अगर आप पूछेंगे ना अपने दादा से तो बताएंगे कि हाँ अभी हम लोग जो है हल से खेती करते थे। या आप कुछ आप लोग ऐसे भी होंगे ना जिसने उन्होंने बैल से खेती करते देखा होगा, भारत में भी कई जगह भी होता है, ऐसा नहीं कि नहीं होता है। तो ये जो है गाय का महत्व इस चीज़ से दिखाया गया है कि गाय से क्या होगा, कृषि में हेल्प होगा, फिर उसके दूध उत्पादन से आप समझ सकते हैं, ठीक है। पुरातात्विक स्रोत मिला है तो एन पी बी डब्ल्यू जो है यहाँ से बर्तन मिले हैं, ठीक है ना। अब देख सकते हैं आप यहाँ से बर्तन कौन से मिले हैं, ठीक है। यहाँ से बर्तन मिला है, तो बर्तन कहाँ से मिला है, महाजनपद काल जो है द्वितीय नगरीकरण के सब के जो है जो द्वितीय नगरीकरण है वहाँ से ये पुरातात्विक साक्ष्य है। तो आप इसे देख लीजिएगा कैसे कैसे बर्तन बने हुए हैं। ये रहा, फिर ये देख सकते हैं एन पी बी, इसे हम N P sorry N B P W जो इसे बर्तन कहते हैं, ठीक है ना। ये बच्चा लिया हुआ है। आगे चलते हैं इसके कि अब हम लोग एक मुख्य आयाम हम लोग ये देखेंगे कि हम लोग द्वितीय नगरीकरण सभ्यता तो पढ़ रहे हैं, आखिर द्वितीय नगरीकरण नगरीकरण कब होगा? नगरीकरण का मतलब सामाजिक व्यवस्था से नहीं है, ठीक है। नगरीकरण का मतलब क्या है, आर्थिक परिवर्तन से। जब आर्थिक परिवर्तन होगा तभी नगरीकरण सभ्यता हो सकती है। तो हम लोग आर्थिक जीवन देखेंगे, इस समय आर्थिक स्थिति क्या रही, तो मैं एक एक चीज़ आपको समझाऊंगा और आप इसे समझिएगा क्योंकि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इस समय लोहे के व्यापक स्तर पर प्रयोग के कारण कृषि अधिशेष की स्थिति में आ गई। इसका मतलब क्या है, इस समय क्या हो रहा था ना कि कई जगह से जो है लोहे की खानें मिली हैं, जैसे अवंती हो गया, तो यहाँ से क्या मिला है ना कि लोहे की खदान मिला है। तो लोहे की खदान मिलने से क्या होगा, तो लोहे की जो है उत्पादन ज़्यादा बढ़ेगी, यानी लो, लोहा जो है ज़्यादा मिलेगा। तो अब क्या होगा इन लोहों का कि लोहों का जो है कृषि औजार भी बनाए जाएंगे। एक तो ये होगा कि एक तो हथियार बनाया जाएगा, तो हथियार किस में यूज होगा, हथियार यूज होगा तो को पता है कि उस समय हथियार ही चलते थे, गोली बंदूक तो था नहीं, तो हथियार यूज होगा। तो एक ये भी होगा कि हथियार से जो है किसी को काम मिल जाएगा, हथियार जो बना रहा होगा, जिसे आज लोहार जिसे कहते हैं आप लोग, तो उसे काम मिल जाएगा, यानी ठीक है, उसे एक शिल्पी कहा गया है उस समय, तो काम मिल जाएगा। तो मान लीजिए उसका भी एक, एक तरह से जो है एक, एक क्रांति में भूमिका निभाएगा। और देखिए जो हल जो बना हुआ है, हल, तो हल से क्या होगा, कृषि होगी।
क्योंकि इसके पहले क्या मिलेगा आपको लकड़ी के जो है हल मिलते थे, लेकिन इस समय है ना लोहे के जब हल मिलेंगे तो आप खुदाई खेतों में अंदर तक कर सकते हैं। जब अंदर तक करेंगे तो जो वहाँ की जो जो मिट्टी है, जब जो अंदर की जो उपजाऊ मिट्टी बाहर आएगी तो खेती जब करेंगे ना कृषि, तो बेहतर ढंग से हो पाएगा और इसमें बेहतर उपज होगी। और बेहतर उपज आपको कहाँ लेकर आएगा, सीधे सीधे जो है नगरीकरण से जुड़ा हुआ है। अगर बेहतर उपज होगा तो अधिशेष होगा, अधिशेष होगा तो व्यापार होगा, व्यापार होगा तो नगरीकरण होगा, ठीक है। लोहे के प्रयोग से जो है औजार बनाए गए, ठीक है, हल बनाया गया, इसे खेतों की जुताई करने में आसानी होती है, ठीक है। इसमें क्या है ना कि ये लोग मोर के, कौवों की, हाथी के भी व्यापारी लोग करते थे इस समय। तो ये भी व्यापार करेंगे तो यहाँ से भी जो है विकास की जो है कुछ आपको देखने को झलक मिलेगी। फिर लोग इमारती लकड़ियों का व्यापार करते थे, जिससे क्या होगा, जो इमारती लकड़ी का व्यापार करेंगे तो जो भी है नगरीकरण में सहायक होगी। मगध से, मगध से मिला है, छत्तीसगढ़ से, और अवंती जो मिली है ना, अवंती, अवंती की, अवंती की जो अवंती के खानों से जो है लोहे की प्राप्ति हुई है, ठीक है। मगध से, छत्तीसगढ़ से, अवंती, सब लोहे की खाने मिलेंगी। अगर लोहे का खाद्यान्न मिलेगा तो आपको लोहे मिलेंगे, और लोहे मिलने से क्या क्या है आपको मैंने बताया, आप एक औजार बनाएंगे, औजार बना सकते हैं, हथियार बना सकते हैं। औजार का उपयोग कहाँ करेंगे, कृषि कृषि करने में। और हथियारों का उपयोग करेंगे आप युद्ध में। युद्ध से क्या करेंगे, एक जन से दूसरे जन को मारेंगे तो एक तरह से क्या होगा, महाजनपद और एक तरह से साम्राज्य विस्तार भी ऐसे ही हुआ है। इस समय क्या हुआ ना कि अब धान की रोपाई होने लगी। पहले क्या होता था, धान रोपा नहीं जाता था, अब यहाँ से धान की जो है रोपाई स्टार्ट हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे ना रोपा जाएगा तो आपको पता है गुच्छे में रोपा जाता है, ठीक है। और जिस खेत में आज भी आप, आप लोग देख सकते हैं एग्जाम्पल, जैसे कि आप लोग किसी खेत में धान को ऐसे फेंक दें, ठीक है, छींट दें तो उपज ज़्यादा नहीं होगी, लेकिन अगर उसको आप गुच्छे से जो एक सिस्टमेटिक ढंग से आप उसको लगाएंगे ना लाइन से, तो क्या होगा, वहाँ पर जो है धान की जो उपज होगी अत्यधिक होगी, और अत्यधिक उपज कहाँ लेकर जाएगी हम लोगों को, नगरीकरण में। छलेदार कुएँ मिले हैं, ठीक है। अब कुएं से क्या होता था, सिंचाई में भी उपयोग होते थे, हो, होते होंगे उस समय, ठीक है। तो ये भी एक मिला है। बलि कर जो है अनिवार्य कर दिया देखा, अनिवार्य कर दिया गया था उत्तर वैदिक काल में। तो बलि कर जो है अनिवार्य कर दिया गया, अनिवार्य कर दिया गया था, और इसके साथ ही क्या कर दिया था, बलि कर को बढ़ा दिया गया था। इस समय शिल्पियों का भी विकास हुआ। शिल्पी मतलब क्या है, शिल्पी मतलब एक अपना एक विशेष कार्य करते कर रहे होंगे वो लोग, जैसे कि वो कृषि कार्य नहीं करते हैं, लेकिन वो जो इनका एक मुख्य कार्य है। मुख्य कार्य क्या है, जैसे कि कुछ लोग वस्तु, जैसे कुछ लोग वस्त्र बना रहे हैं तो वस्त्र बनाने वाले शिल्पी, ठीक है ना, एक कारीगर कह सकते हैं आप, एक जो स्किल्ड एक वस्त्र जो है वस्त्र बनाने वाले, बर्तन बनाने वाले, आप देख सकते हैं यहाँ पर। प्रमुख शिल्प भी इस समय कौन थे, तो वस्तु उद्योग था, ठीक है, सॉरी वस्तु नहीं है, वस्त्र उद्योग है, ठीक है, बर्तन उद्योग है, धातु उद्योग है, एवं हाथी दांत जो है, हाथी के जो दांत है ना, उससे भी लोग कुछ औजार बनाते थे, ठीक है। तो इस समय जो इन लोगों का ऐसा हुआ है। इसी समय श्रेणियों का भी विकास हुआ।
विशेष कार्य, अब श्रेणियाँ क्या है, श्रेणी जो है ना किसी एक कार्य में बहुत ज़्यादा उन्नत है, तो जब एक कार्य में किसी जो है कोई श्रेणी जो कोई व्यक्ति है जो फुल स्किल्ड है किसी एक चीज़ में, तो क्या होगा कि वो विकास तो होना ही है। आगे देखेंगे जाति प्रथा। जाति प्रथा होने से क्या हुआ, जाति प्रथा का तो सारा जो है हम लोग सामाजिक दृष्टि से तो नेगेटिव मानते हैं, लेकिन आर्थिक दृष्टि से क्या है ना कि ये जो जाति प्रथा है एक तरह से पॉजिटिविटी बन गई, क्योंकि क्या हुआ कि इसमें कुछ लोगों को जो है जो काम जो लोग कर रहे थे वो उन लोगों को करना ही है, ठीक है, उसके अलावा उन लोगों को कोई दूसरा काम नहीं मिलता था। तो आप एक ही काम को बार बार करेंगे तो उसमें क्या हो गए, आप एक्सपर्ट हो गए, तो एक्सपर्ट हो गए तो आखिरी जो फ़ायदा किसका है, देश का है ना वो, तो देश का नहीं, वो उसमें महाजनपद यानी उसमें नगरीकरण में ये भी भूमिका निभाते हैं। ये सब जो है आयाम है, ठीक है ना। अब व्यापार देखेंगे, व्यापार में क्या प्रॉब्लम है, तो व्यापार में हम लोग देखेंगे कि मैं आपको बता दूं कि जो वैदिक सभ्यता है, ठीक है, वैदिक सभ्यता और जो ब्राह्मणों का मानना यह है कि जो है व्यापार जो है समुद्र के बाहर नहीं होना चाहिए। समुद्र में आप क्या करेंगे, समुद्र में चले जाएंगे तो आपका जो है धर्म बेकार हो जाएगा, धर्म नष्ट हो जाएगा, ठीक है। ये इस चीज़ों पर अठारह सौ सत्तावन में भी क्रांति हुई, आपको पता है, तो धर्म हम लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या है ना कि ये लोग वैदिक सभ्यता में बता दूं कि जो है इस समुद्र, इस मतलब समुद्र से जो है व्यापार करना इन लोगों के लिए सही नहीं था, तो ये लोग जो है व्यापार पर प्रतिबंध लगाए थे। और किसी से आप अगर आप ब्याज ले रहे हो, ब्याज ले रहे हो तो ये सही नहीं है, कर्ज भी लेना सही नहीं है। ब्राह्मण ग्रंथ में ये सब आपको बातें मिलेंगी। तो ब्राह्मण लोग जो हैं यानी जो उस समय तो जो पुरोहित थे, तो यानी जो ब्राह्मण ग्रंथ में हम लोगों को उस समय जो पहले क्या था, जो उत्तर वैदिक काल में ये लोग कर्ज लेते आपको नहीं मिलेंगे, किसी से ब्याज भी नहीं लेंगे और ये लोग बाहर विदेश भी व्यापार नहीं करेंगे। तो क्या होगा, नगरीकरण होगा? संभव ही नहीं है ना जब तक आप विदेश व्यापार ना करें। आज देख रहे हैं कितने बंदरगाह बन गए हैं, तो ठीक है। तो इसका भी शतपथ ब्राह्मण में उल्लेख मिला हुआ है, जो वैदिक धर्म में कर्ज लेना, समुद्र व्यापार करना, ब्याज लेना पर मना ही था। लेकिन क्या हो ना, इसके पश्चात ही आपको याद रखिएगा कि कोई भी चीज़ है, कोई भी दो पक्ष है, मैं आपको करंट एग्जांपल देकर समझाता हूँ, कोई भी दो पक्ष है, ठीक है, एक जो है अगर पूर्ण लोकतांत्रिक है ना, पूर्ण लोकतांत्रिक, तो दूसरा क्या होगा, राजतंत्र की ओर जाएगा ही जाएगा। तो यहाँ यहाँ भी अच्छा देखिए, देख सकते हैं आज नरेंद्र मोदी को बहुत लोग ऐसा मान लीजिए आप लोग के पास कोई बेहतर विपक्ष नहीं था, ठीक है, विपक्ष होना चाहिए देश में, बेहतर विपक्ष नहीं था, लेकिन जो है नरेंद्र मोदी के द्वारा बहुत सारे जो है कार्य जो उठाए गए हैं, जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, तो उसके विपक्ष में क्या हुआ कि एक बेहतर लोकतांत्रिक जो नेता, जैसे कि जो भारत की जो मांग थी उसके अनुसार हम लोग को एक जो है झलक दिखाई देती है। इस तरह क्या हुआ कि ब्रिटेन और आपको अमेरिका के संविधान में भी ये चीज़ मिलेगा।
कुछ चीज़ें जो संविधान मानता है तो जो अमेरिका मानता है वो जो है ब्रिटेन नहीं मानेगा, ठीक है। दोनों लोग एक दूसरे के विरोधी होते ही होते हैं, तो दो लोगों में कंपटीशन होता है। यहाँ भी क्या हुआ कि लड़ाई कहाँ चल रही थी कि जो है ब्राह्मण जो है व्यापार नहीं करने देंगे, ठीक है, एक तरह से व्यापार नहीं होगा तो व्यापार नहीं होगा तो नगरीकरण नहीं होगा। तो व्यापार नहीं करने का मतलब कि कर्ज नहीं लेना है, किसी से ब्याज नहीं लेना है, किसी को जो है मतलब ये सब नहीं करना है, समुद्र व्यापार नहीं करना है। लेकिन आपको अब समझ में आएगा कि अगर दूसरा कोई भी धर्म है, बौद्ध धर्म नहीं कोई भी धर्म आता तो वो इसके विपरीत कार्य करता है, तो इसके विपरीत कार्य क्या होगा, तो वो कर्ज लेने के लिए लागू कर देगा, ठीक है, व्यापार भी शुरू कर देगा। और, और क्या होगा कि जो समुद्री व्यापार है वो भी शुरू हो जाएगा। तो ये भी बौद्ध धर्म में भी ऐसा ही हुआ कि बौद्ध धर्म जो है इससे, इसके जो सीधे विपरीत जो है इसमें व्यापार करने में जो है, व्यापार में जो है क्या करता था, व्यापार की साध्यता था। आप इसमें कर्ज भी ले सकते हैं, किसी को ब्याज भी ले सकते हैं, ये चीज़ दिखाया गया है। यानी बौद्ध धर्म में जो है आपको क्या दिखेगा ना, विस्तार दिखेगा आपको बौद्ध धर्म में। बौद्ध धर्म क्या है, एक साम्राज्य विस्तारिक जो है एक तरह से भावना आपको जो है प्रेरित मिलेगा, क्योंकि अशोक भी इसी को मानने वाले थे, इस, इसके पहले जो बिंदुसार थे वो भी इसी को मानने वाले थे। जब हम लोग वहाँ पढ़ेंगे तो ये भी देखेंगे कि जो है गौतम बुद्ध की क्या भूमिका रही है, ठीक है। तो इससे क्या होगा ना कि अब नगरीकरण में भूमिका होगी, क्योंकि अब व्यापार करना शुरू कर देंगे। हम लोग यहाँ से बंदरगाहों की भी जानकारी मिलती है, तो अगर आप यहाँ से बंदरगाह जो है व्यापार करेंगे तो आपका शिल्प अधिशेष होगा, जो है कृषि अधिशेष होगा। अब जब सारी चीज़ें अधिशेष होंगी तो आपको जो है नगरीकरण होना ही है, ठीक है। फिर आगे हम लोग देखेंगे, समझ रहे हैं। तो ये चीज़ें, यही चीज़ें जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। नगरीकरण क्या है, तो नगरीकरण जो है, नगरीकरण जो है, जो है इसके सड़क हो गया, ऊंचे ऊंचे भवन हो गए, भौतिक जीवन है नगरीकरण, ठीक है। जो बंदरगाहों का भी निर्माण हम लोग को यहाँ से देखने को मिलता है। धार्मिक स्थल हो गए, स्तूप हो गया, चैत हो गया, इसमें जो खूब बढ़ावा मिलेगा नगरीकरण में। तीर्थ, तीर्थ स्थल जैसे कि इस चैत हो गया, स्तूप के होने पर वहाँ पर नगरीकरण शुरू हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर लोग आपको बता दूँ कि नगरीकरण वहाँ आप देखिए, जैसे कि आप वाराणसी देख रहे हैं, क्या है, धार्मिक स्थल है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर क्या था, आपको जो स्तूप मिलेगा, मैं बता दूं कि धमेक स्तूप आपको मिलेगा, वारा-, वाराणसी जाएंगे ना ये, तो मैं बस आपको वाराणसी समझा दूं, समझा दे रहा हूँ, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। अब देखिए चैत है, चैत्य स्टार्टिंग में यहाँ पर, अ, कल्पना करिए कि यहाँ पर कोई नहीं रह रहा है, कोई भी नहीं रह रहा है, पर यहाँ पर एक चैत्य बना दिया गया, ठीक है। जब ये चैत्य बन जाए, बन गया, फिर इसको क्या होगा, देखने लोग आएंगे, बाहरी भी लोग आएंगे, विदेशी भी लोग इसको देखने आए हैं, आज भी आ रहे हैं ना। तो क्या होगा ना, धीरे धीरे यहाँ पर जो है और भी जो लोग आसपास के जो लोग हैं उनको जीविका के साधन मिल जाएगा। यहाँ पर, अ, जो है नगरीकरण होगा, यानी लोगों के जो है, अ, क्योंकि लोगों के पास पैसा हो जाएगा, कोई दुकान भी करेगा ना तो बहुत ज़्यादा बिक्री होगी।
तो ये चीज़ जो है कहीं भी देखने को मिलेगा। अगर आप कोई ऐसे बहुत विशेष मंदिर पर भी आप जा रहे हो तो वहाँ भी आप देखेंगे कि उसके आसपास जो है, जो है बहुत मतलब डेवलप एरिया है। स्टार्टिंग में नहीं रहा होगा लेकिन धीरे धीरे हो जाता है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट्स हैं, आप इसको देख लीजिए। आगे से हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे, सोलह महाजनपद की जानकारी अब कहाँ से मिली है, ये सोलह महाजनपद कौन है, उनकी क्या विशेषता है, इन सब चीज़ों को देखेंगे तो अगले क्लास में देखेंगे। टाइम वेस्ट ना करते हुए, बाय।